असला अलेकूम हाई वेलकम बैक तू मैं चैनल मैं नेम इस निलोफर एंड यू आर वाचिंग मी ओन निलोफर्स रिवी यूट्यूब तो मैं बताना चाहूंगी पहले मेरे चैनल का नाम था निलोफर्स व्लॉग और जिस पे मैं आप से शेर करती थी अपने डेली व्लॉग ब्यूटी टेप्स एंड कोकिंग के रेसिपीज बट ड्यू तू सम रीजन मैं लास्ट यर से एक्टिव नहीं थी यूट्यूब पे ज जो एक 100% true reviews होंगे जो चीज़े में यूज करती हों जो भी products यूज करोंगी जो भी यूज करोंगी वह उसका एक 100% means honest review आपके लिए ज़रू लेकर आउंगी तो अभी means आप भी बता सकते हो कि आपकिस product का means review चाहते हो मेरे comment box में जाके बस first of all मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और bell icon को भी जरूर प्रस कर दीजेगा तो चलिए start करते हैं वीडियो तो आज हम बात करने वाले fit me foundation की जैसे आप जानते हो कि इसके reviews हमेशा अच्छे ही होते हैं और यह बहुत ही wanted means foundation है जो आपकी range में भी आता है और बहुत ही effective भी है तो मैं अपना personal जो मेरा experience रहा है fit me mad polis foundation के साथ वो आपको आज share करने वाली हो तो friends first of all मैं बताना चाहूंगी के मेरा जो means shade है वो light badge है 118 जो मेरी skin पे suit करता है मेरी skin tone जो है vivid test है तो उस पे यह अच्छे से जाता है ठीक है second thing मैं बताना चाहूंगी यह जो foundation है यह normal to oily skin के लिए है point to be noted normal to oily skin के लिए जिनके super dry or dry skin है वो इसको please buy मत करें क्योंकि वो यह foundation उनके लिए नहीं बनाए और शायद बिल्कुल भी उनको suit ना करें मेरी skin oily है मेरे pores भी है जो open pores है तो यह उन पर बहुत अच्छा work करता है matte finish देता है और बिल्कुल भी pores को visible नहीं होने देत हैं तो first of all मैं बताऊंगी आपको के foundation जो है बहुत ही ज्यादा light weight है जब आप इसको apply करते हो तो आपको ऐसा कैकी सा और heaviness नहीं feel होगी नहीं यह आपके skin पर कैकी होगा ठीक है बहुत ही light weight है और अगर यह light weight है तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि coverage जो है वो आपका full coverage नह सा नहीं है यह उतना ज्यादा effective नहीं है हाँ यह जो foundation है वो आप daily use में apply कर सकते हो means आप office girl हो ग्रहनी हो या फिर college going girl हो तो आप इसको apply करोगे बहुत ही light weight effect देगा आपके face को और आपके skin को बहुत ही means smooth finishing देगा जिससे के आपके skin अच्छी दिखेगी बट अगर आपके problematic skin है और आप चाते हो उन्हें cover करना तो वो इससे आप नहीं कर सकते हो बट हाँ एक smooth finish के लिए एक matte look के लिए यह बहुत ही अच्छा है और आप इसको daily में wear कर सकते हो तो जैसे मैं बता रही थी कि यह dry skin वालों के लिए नहीं है तो last year मैंने एक foundation का review अपने चैनल पर किया था वो swiss beauty का foundation था तो मैं बताना चाहूंगी इस beauty का जो foundation है हाई coverage का high coverage तो वो आप ले सकते हो buy कर सकते हो वर्थ है आपके लिए आप मेरे चैनल पर जाके उस video को देख सकते हो और उस पर जो भी information है वो collect कर सकते हो और वो भी मेरा true means 100% original means मेरा review था जिस पर आपको उस पर आपको demo भी मिलेगा तो बहुत ही अच्छा foundation है वो भी और जिन लोगों की oily skin है और जैसे मैंने बताया matte finish जाते हैं उनके लिए यह foundation भी काफी अच्छा रहेगा और यह बहुत थी मतलब बहुत ज्यादा high नहीं है इसके rates cheap है बट आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि बहुत सी site पे यह fake भी मिल रहा है मेबलिन का fit me foundation है वो चाइना बेस से जाके इसको buy कर सकते हो मैंने भी वहीं से लिया है इसको तो मैंने जैसे आपको बोला था मैं आपको true review देऊंगी तो आज का जो मेरा एक छोटा सा review है यह foundation के लिए मैं बताना चाहूंगी कि अगर आपको यह review पसंद आता है तो मुझे comment box में जरूर बताएं कि आप क्या इसको means चाहते हो कि मैं इसका demo भी करूँ अपने face पे लगा के तो please मुझे आप जरूर comment में बताईएगा और यह fit me 118 जिन लोगों को जैसा मैं बताया है oily skin वाले हैं और उन्हें light weight foundation के लिए सोच रहे हैं तो आप यह जरूर अपलाए करें यह आपके face पे बहुत अच्छा दिखेगा तो चलिए मैं अपने इस वीडियो को यहीं पर stop करते हूँ और मैं मैं इसे hope करते हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आएगा और next time अगर आप चाहोगे तो मैं और भी foundation के reviews लाऊंगी आपके according to your skin according to your complexion तो till then goodbye take care Allah Hafiz करता हूँ आपको यह वीडियो